साधना की जो बात है बड़ी सिंपल सीधी सी बात है, पर उसको समझते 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 टाइम लगता है। देखो, गलती से अगर नमक खा लिया तो नमकीन ही लगेगा ना,
हुँ।
और गलती से चीनी खा ली तो मीठा लगेगा, अचार खाया तो खट्टा लगेगा।
जी सर।
अरे गलती से भी मंत्र उच्चारण कर लिया तो उसका प्रभाव तो पड़ेगा।
<laughs> ठीक कह रहे हैं सर।
<laughs> सोचो जरा, गलती से भी हमने कह दिया सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु,
<chuckles> हुँ।
सर्वेषां शांतिर्भवतु, सर्वेषां पूर्णं भवतु, सर्वेषां मंगलं भवतु। गलती से भी ले लिया तो हमारी सबसे बड़ी गलती है क्या? ये हमारा मन उन चीजों में फंसा रहता है जिससे हमें तनाव मिलता है, जिससे हम दुखी होते हैं। तो वो तो हम अपने मन से करते हैं तो दुखी होते रहते हैं। तो इसीलिए अब वो हम दुखी क्यों होते रहते हैं कि इसीलिए कि मन जो है तीन बीमारियों से, तीन बीमारियाँ हैं। एक आसक्ति है, अटैचमेंट है, हम्म? और उस आसक्ति से समस्या पैदा होती है। तो आसक्ति का क्या मतलब है? वही बात जो मैंने कही कि आसक्ति बार-बार हम गलती से अपने को आसक्ति में ले आते हैं, बार-बार। बाहर की हर एक चीज बदलने वाली है, कहीं टिकने वाली नहीं। हमारा मन बाहर की चीजों में टिकना चाहता है, मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से।
तो वो भावनात्मक रूप से जब टिकना चाहता है, तब जाके हाँ तब जाकर निर्भरता हो गई। अब निर्भरता हो गई तो जैसे हम खाने में कहते हैं अच्छा नमक ले आओ, नमक कम है, निर्भरता हो गई। तो वैसे ही मन अंदर से कहता है कि आसक्ति ले आओ। <laughs> लो, आसक्ति ले आओ, फिर आसक्ति हो। अब वो आसक्ति जैसे ही हुई, भावनात्मक निर्भरता हमारे मन में हुई और मन ने कहा, अब दूसरा, दूसरी बीमारी। बीमारी क्या है कि हमारा मन ये कहता है, मैं दुखी हूँ, क्योंकि आसक्ति। हाँ इसको समझना है। इसीलिए हम कहते हैं सतसंगत्वे निसंगत्वम निसंगत्वे निर्मोहत्वम निर्मोहत्वे निश्चल तत्व निश्चल तत्वे जीवन मुक्ति। इसीलिए बार बार समझना, श्रवण करना, सुनना, समझना। श्रवण, जैसे ही हम श्रवण करते हैं, अरे नमक खाया था ना, इसीलिए तो नमकीन लगा। ओ, भावनात्मक जो है बंधन था ना, इसीलिए तो आसक्ति थी और आसक्ति के कारण मैं दुखी हो गया। तो क्या हुआ, वो जो छिपा हुआ था गलती से, वो गलती पकड़ में आ गई। अरे आसक्ति है इसीलिए मैं दुखी हूँ। सोचो, सोचने के बाद इसीलिए मैं दुखी हूँ। अरे आसक्ति को हटाओ, दुख गया, उसी समय दुख गया। पर अगर नहीं गया तो जिसको हम कहते हैं मोह में फंस गए। मोह। तो तीन तीन बातें हुई कि आसक्ति कहो, हाँ, और उसको फिर हाँ, कृष्ण भगवान कहते हैं उसको राग, शोक, शोक और मोह। शोक, सफरिंग, दुखी होना, परेशान होना। हम परेशान दुखी होते ही तब हैं जबकि आसक्ति है। तो बीच में दुख, और इसको अगर हमने आगे बढ़ाया तो मोह में आ गए। अब मोह में क्या है हमें पता ही नहीं लगता, हम बेहोशी में हैं। डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें बहुत गहरा डिप्रेशन है, ये दो गोलियाँ पूरी डेली खाते रहो, फिर अगले हफ्ते आना। अब मन सोचेगा क्या? मन कहेगा कि मैं मैं तो डिप्रेशन में, वही तो सोचे, वही सोचेगा मन के, मैं तो डिप्रेशन में हूँ, दुखी हूँ, देखो क्या हो गया, नहीं हो गया। वो ये नहीं सोचेगा कि आसक्ति कहाँ है। वो हमारी परंपरा में हम ये ढूंढते हैं जड़ को कि भाई ये आसक्ति के कारण ही ये डिप्रेशन, एंजाइटी, दुखी होना है।
और वो साइकिल कैसे बन गई? सोचते सोचते साइकिल बन गई, तो अब हम मोह में आ गए। अब कहीं भी कोई गलती हुई, देखो मैं तो मेरे को मैं तो दुखी हूं इसीलिए ऐसा हो रहा। मोह मतलब हमने ये देख लिया कि मेरा स्वभाव ही है ये। अरे स्वभाव कैसे ऐसे? पहले तो बिल्कुल ठीक थे, तो स्वभाव होता तो पहले भी होता। भाई नमक चाहे दस साल पहले खाया हो या आज खाया हो तो नमकीन ही लगेगा ना। तो पहले तो नमकीन नहीं थे हम इतने, आज कैसे हो गए? तो गुरु क्या करता है, गुरु जो है हमारे मन के अंदर वो कुरेदता है, इतना मत सोओ, इतना सोए मत रहो, इतना बेहोश मत रहो, जानो पहले नहीं थे ना, आज हो ना कल नहीं होगे, ये समझना। ये नहीं कि गोलियां ही खाते रहो। कोई भी बीमारी हो, गोलियों की बात तो मैंने उदाहरण में कही, पर बीमारी कोई भी हो, सोचो, ये समझना है। तो अब गलती से ही सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु या ओम नमः शिवाय या ओम बुद्धाय नमः या बुद्धम शरणम गच्छामि, कुछ भी। तो हमारा मन ये कहने को भी चूक गया, क्योंकि आदत बन गई है कि दुखी, परेशान। क्यों? राग, शोक और मोह। मोह का मतलब यह है कि मैं देख नहीं पाता कि सच्चाई क्या है। मोह का मतलब ये कि जो सही है मैं उसको देखने की क्षमता मेरी खो जाती। तो जब क्षमता मेरी खो गई तो मेरा मन बस उसी दुख का ही विचार करता रहता। अब भाई दुख का ही विचार करेगा तो दुखी हो गए ना। और जब फिर अगले हफ्ते फिर दस दिन में जाना है, फिर गोलियां बदल देखो बदलवाएंगे। कई लोग मुझे कहते हैं अच्छा डॉक्टर के पास फिर जाना, हम कहाँ जाते रहो, फिर वो कहेंगे कि अच्छा ये ये अच्छा अब अब जो है अच्छा ठीक नहीं हुआ, अब ये स्ट्रॉन्ग जो है मैं और दे रहा हूँ और बस अब ठीक हो जाए। अरे जब तक ये विचार मन में आसक्ति का रहेगा, राग का रहेगा, तब तक शोक रहेगा, तब तक मोह बना रहेगा, हम उसी में खोए रहेंगे।
सोचो। ये ये गहराई से जब हम इस पर विचार करते हैं, इसीलिए कहा है क्या? सतसंगत्वे निस्संगत्वम। वो सत का संग मतलब सत का संग है, ज्ञान है। गुरु ये थोड़ा कि शरीर से घुस जाएगा किसी के अंदर। गुरु का मतलब ये ज्ञान। तो वो वो ज्ञान, वो समझ, वो बोध, तभी तो बुद्ध कहा गया। तो वो बोध हमारे मन के अंदर डालता है कि बहुत सो लिए। सोने के कारण तुम्हारा मन सोया हुआ है। किसमें सोया हुआ है? मैं दुखी हूँ। सतसंगत्वे निस्संगत्व। तो बार बार सुनने, समझने, मनन करने से हमें पता लगता है कि आसक्ति तो चली गई। अभी तो मैं दुखी नहीं हूँ, गोली भी नहीं खाई। अब देखो एक और महत्वपूर्ण बात है, ये जो मैं है ना, मैं मैं जिस चीज के साथ जुड़ेगा वही भाव दे देगा। मैं दुखी हूँ तो दुखी, सोचो नमक खाया ना तो नमकीन ही लगेगा, <laughs> मीठा खाया तो मीठा ही लगेगा। इस बात को पकड़ना है एकदम। अगर हम कभी भी दुखी हुए, अरे नमक खाया इसी का, इस पर इसीलिए हम कहते हैं सत्संगत्वे निस्संगत्वम। सोचो, सोचना, सत्संगत्वे निस्संगत्वम। और फिर ये कहा है कि निसंग हो गया, राग चला गया, तो राग चला गया तो जैसे ही जाता है तो हमारा जो बुद्धि है वो अटैक करती है मोह पर। निस्संगत्वे निर्मोहत्वम, निर्मोहो, मोह का उल्टा निर्मोह। अरे अब आँख खुली तो पाया कि अरे मैं गलती से कह रहा हूं, अब मैं दुखी हूं, मैं दुखी हूं, मैं गलती से नमकीन खा रहा हूं तो नमकीन ही लगेगा, मीठा खाई नहीं। तो इसीलिए है ओम नमः शिवाय, इसीलिए है सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु। सोचो, सर्वेषां शांतिर्भवतु, सर्वेषां सभी सुखी हों, मैं भी शामिल हूं।
तो राग में क्या कहते हैं? सर्वेषां दुखिना भवन्तु। अब हम उसी पर विचार किए जा रहे हैं, उसी पर सोचे जा रहे हैं। तो फिर भाई, फिर तो यही हाल हो, फिर तो यही हाल। हाँ? क्या है कि निर्मोह, निर्मोहत्वे निर्मोहत्वं निस्संगत्वे निर्मोहत्वम। तो जैसे मेढक चला जाता है ना गर्मियों में, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो वो अपने आप को ज़मीन के नीचे दबा लेता है। पढ़ा होगा तुमने, हाइबरनेशन। जो साइबेरियन के भालू भी हैं, जो बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है तो अपना बर्फ़ के नीचे जो है कई मीटर नीचे धंस जाते हैं। ऊपर देखते रहते हैं, ऊपर बर्फ़ नहीं, अभी नहीं निकलना, अभी नहीं निकलना, मैं दुखी हूँ, अभी नहीं निकलूँगा बाहर, मैं दुखी हूँ, अभी नहीं निकलूँगा बाहर। तो मैं नहीं, मैं दुखी हूँ तो क्या होगा? फिर आलस्य आएगा, चिड़चिड़ापन आएगा, नहीं नहीं मैं दुखी हूँ, मैं बाहर नहीं निकलूँगा, कोई निकालना भी, अरे तुम उठो ना, उठो जाओ, चाय बना के लाओ, नहीं नहीं मैं बड़ा दुखी। जैसे भालू जो है अपना, नहीं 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 अभी बहुत बर्फ है, वो बर्फ तो सच्ची है, ये दुख जो है नकली, ये समझना। सत्संगत्वे निस्संगत्वं, निस्संगत्वे निर्मोहत्वं, निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम। और जैसे ही ये राग, शोक और मोह हमारे मन से जाने, बाहर से नहीं जाने, तो कैसे जाएँगे विचार? तो विचार में ज्ञान है, ये ज्ञान हमारी परंपरा में। तो, तो क्या होगा? निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम। क्या हो गया? अब मन किस पर टिका? अभी मन किस पे टिका था? नमकीन पे। अब मन किस पे टिका? मीठे। सर्वेषां स्वस्थिर। तो ये इतने भाव से चलना चाहिए 24 घंटे कोई भी मंत्र। मंत्र नहीं चले तो हम सजग हो जाएँ कि देखो भाई दुखी हैं तो हाइबरनेशन है, उठो, बाहर जो दिखाई दे रहा है वो भ्रम है, मैं दुखी हूँ ये मुझे भ्रम है, इस भ्रम को हटाना है। तो हम भूल जाते हैं ना, तो भूल गए तो फिर हमारी ये समस्या आ जाती है। तो इसमें एक और बात होती है कि मन जब राग, शोक और मोह से बंध जाता है तो मन अपना संसार बना लेता है। हाँ, इसको गहराई से समझने की बात है, कैसे संसार बन <clears throat> जैसे आप देखो पति पत्नी हो, बच्चा आ गया, ये अपना संसार, ठीक है, पर अपने संसार वो किसमें है? वो इस बड़े संसार में। हमारा अपना बनाया हुआ जो संसार है वो इस बड़े संसार में ही तो है। हमारा जो घर बना है वो अनंत आकाश में ही तो है। चाहे कहीं भी हो, अमेरिका में हो, इंडिया में हो, उसकी बात अलग है, पर उसी आक-, आकाश तो एक ही है, पृथ्वी तो एक ही है, उसी पर घर बना है ना। चाहे अमेरिका ले लो, इंडिया ले लो, घर तो वहीं पर ना हुआ। तो हम असली संसार को भूल जाते हैं जब राग, शोक और मोह है। अभी मैं कल बात, परसों बात कर रहा था, नहीं हम, हाँ एक हमारे कपल हैं, वो वेकेशन पे गए हवाई में। हवाई बड़ा अच्छा है, यहाँ से सात आठ घंटे लगते हैं, बहुत दूर, अमेरिका का ही भाग। गए वहाँ होटल में गए और उसके बाद तीन चार घंटे के बाद पति महाशय को बीमार हो गए। सात दिन का ट्रिप था, कैंसिल भी करते नहीं बनता, आठ घंटे। अब क्या हुआ, वहीं पर ही अपना इलाज करवाया आठवें दिन, और आठवें दिन वापस आ। तो ये उदाहरण क्यों दिया? तो भाई कोई ये बताए, वेकेशन पे गए, हाँ पहले भी मैंने बात की थी, वेकेशन पे गए, आकाश भी वही है, पृथ्वी भी वही है, पानी भी वही है, तो वेकेशन पे क्यों जाते हैं? क्योंकि थोड़ी देर के लिए वो राग, शोक और मोह से हम अलग हट, वो छिपे रहते हैं अंदर, अंदर तो छिपे हुए हैं, थोड़े समय के लिए वो अलग हो जाता है, नयापन। आकाश वही, नयापन इसीलिए है कि हमने जो असली संसार है उसको देखने की योग्यता खो दी है।
संसार ये शरीर है ना, एक दिन तो जाएगा ही। पर मन, राग, शोक, मोह कहता है नहीं, बिल्कुल ना जाए। मेरे बनाया हुआ संसार में कहता है बिल्कुल ना जाऊँ। असली संसार में कहते जाना तो है ही, आना है तो जाना है। <laughs> सोचो, इतना समझ अगर आ जाए, इसी समझ को कहते हैं विवेक। और विवेक आ गया तो ये वैराग्य किससे हो जाएगा? राग, शोक और मोह से वैराग्य। अरे बीस पच्चीस साल पहले जब मैंने समझाया तो एक सज्जन वहीं पर ही भारत में ही, उन्होंने अपनी पत्नी को जाके कह दिया कि मुझे वैराग्य हो गया अपने वैराग्य। अरे मूर्ख आदमी, मन से वैराग्य हो ना, अब मुझे तुमसे कुछ लेना देना नहीं है। लो लो अब पागल बन के घूम रहा, तुम्हें पता ही होगा, सबको छोड़ दिया, पागल। तो मन से राग, शोक और मोह से मैंने अपना जो संसार बनाया है, अगर तुम उसको पांच मिनट के लिए भी हटा दो तो तुम्हारा पंद्रह दिन का वेकेशन जो है वो पांच मिनट में पूरा हो। वही अनुभव, वही शादी। अरे बाहर जो भी दिखाई दे रहा है उसमें परिवर्तन होना ही है, बदलना ही है। तो बदलने वाले से राग कैसा और उसके कारण शोक कैसा और उसके कारण मोह कैसा। खत्म, खत्म हो गई बात। हमने अपने मन को, अब इसमें होता क्या है कि राग शोक मोह से हम अपना हाइबरनेशन में चली गए। बिल्कुल हाइबरनेशन मतलब है कि जमीन के नीचे चले गए, तो अपने मन को और खड्डे में हमने डाल दिया। अब उस गहराई में डाल के कोई कहता है कि अरे उठ यार, कुछ नहीं है तुम्हें, तो इरिटेशन होती और दुखी हो जाते हैं। आप समझ नहीं रहे कितनी बड़ी भारी बीमारी।
तो दो संसार हो गए, एक अपना बनाया हुआ संसार जो राग, शोक, मोह से खड़ा है और एक दूसरा संसार है, वो अपने आप ही चल रहा है। पूछ लो किसी भी वस्तु से कि तुम्हें मेरे से राग है। बैंक अकाउंट में पैसे से पूछ लो, मैं घर में प्रेस से पूछ लो, फ़ोन से पूछ लो, हम ही पीछे पड़े रहते हैं। हम ही पीछे पड़े रहते हैं। हाथी भी जो है, जब जंगल में आग देखता है तो सबसे पहले वो एकदम छलांग लगाता है, दौड़ के नदी में कूद जाता वहाँ से वो देखता है, आग बुझी तब वापस आता हम उल्टा करते हैं, हम और उसके अंदर चले आते हैं। तो जब हम उसके अंदर चले आते हैं तो तू तू मैं मैं शुरू हो जाती किसी चीज़ के खोने से हमें दुख होने लगता है, किसी चीज़ को पाने से आसक्ति बढ़ जाती है। तो अपना बनाया हुआ संसार है, उसी में हम दुखी सुखी हो रहे हैं। और किसके कारण सुखी दुखी हो रहे हैं? मोह के कारण सुखी दुखी हो रहे हैं। तो वहीं से हम सोचते हैं कि अब इलाज करना है। एक पति पत्नी घर में बैठे हुए थे, अपना पति जो है महाशय पिए जा रहे थे शराब, एक पैक, दो पैक, तीन पैक, चार पैक, पाँच पैक पी लिए। पाँच पैक के बाद देखा सामने पत्नी को, तो भ्रम में हम पहचान नहीं पाते ना असलियत क्या है। तो पति ने कहा कि हे सुंदरी, मुझे अपने घर छोड़ के आ जा। भाई घर में ही तो बैठे हुए हो, पर पता ही नहीं रहता, मोह पता ही नहीं रहता। अब पत्नी के तुम अपने घर में बैठे हो, मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, कहते हैं नहीं नहीं वो तो मुझे आप बहका रहे हो, मुझे तुम उसका हाथ पकड़ के इस पर बार बार मन विचार करना है कि मोह में, राग में, शोक में जब अपना बनाया हुआ संसार है तो मन उसी तरह के विचार करता। तो जब उसी तरह के विचार करेगा तो आदमी तो खो गया, भूल गया शराबी की तरह कि मैं अपने घर में हूं, उसको ये भी ज्ञान नहीं।
पता ही नहीं है ना उसको। पर अभी आधे घंटे पहले उसको पता था मैं अपने घर में ही हूँ, पत्नी के साथ ही हूँ। तो अपना संसार बन गया ना उसका। अपने बनाए हुए संसार पर राग, शोक और मोह के बनाए हुए संसार पर जब किसी व्यक्ति को पूरा भरोसा हो जाता है, उसको तोड़ना बड़ा मुश्किल। तोड़ना शराबी को देख लो, तोड़ो, कितना भी कहो नहीं तोड़ेगा। तो सत्संग किस लिए है? नशा तोड़ने की। सत्संगत्वे निस्संगत्वम, निस्संगत्वे निर्मोहत्वम। देखो, निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम, और निश्चल तत्वे मन स्थिर हो गया। अब मन भागेगा क्यों? क्यों सोचेगा? उसको पता लग गया ये भ्रम है। क्या भ्रम है कि मैं दुखी हूं? ये भ्रम है। दुखी किस लिए हूं? क्योंकि आसक्ति। हाँ, देवी जी को भी सुनाना बार बार। देखो, तब हम क्या करते हैं, राग, शोक और मोह के कारण हमने अपना संसार बना लिया। अब अपने संसार में हम इलाज ढूंढते हैं। जैसे वो शराबी कह रहा है मुझे अपने घर छोड़ो, दुखी कहता है और गोलियां खानी। आप समझ क्यों नहीं रहे कि मैं इतना दुखी हूं, मैं इतना थक चुका हूं। मुझे यहाँ पे कई लोग कहते हैं मैं बड़ा बिजी हूँ। मैंने कहा हाँ बिजी रहो, बिजी रहना भी वही मोह के कारण, राग। इतना बिजी हूँ तो अब इतने आप बिजी हैं, आपका मन यही कह रहा है मैं बड़ा बिजी हूँ, मैं बड़ा बिजी हूँ, मैं बड़ा बिजी हूँ, तो सुबह उठते भी मैं बड़ा बिजी हूँ, तो टॉयलेट भी सही ढंग से नहीं जा पाओगे। बिजी हूँ, रहो बिजी। राग, शोक और मोह का बनाया हुआ संसार हमारे को इतना दुखी कर देता है। तो बहुत सारे तरीकों से राग, शोक, मोह के बनाए हुए संसार में जब हम रहते हैं तो हम क्या ढूंढते हैं कि हम स्वचिकित्सा कर लें, कि अपनी चिकित्सा खुद कर लें। अभी परसों ही कोई कह रहा था मुझे, कहते नहीं पर सर ये तो आप एग्री करेंगे कि नहाने से जो है मन शांत हो जाता है। मैंने कहा जब जब तुम्हें स्ट्रेस हो मेरे पास क्यों आते हो, फिर नहा के मन को शांत करो।
जब जब दुखी होते हो तो सीधा जाओ बाथरूम, ना ये स्वचिकित्सा है। तो मन फिर भटकता, क्योंकि मन को अभी भी विश्वास नहीं है कि मैंने जो अपना संसार बनाया है वो गलत है, उससे ऊपर उठना पड़ेगा। हम उसी में रहना चाहते हैं। अच्छा तुम प्योर क्या है, अब देखो अभी तुम्हारी बात, प्योर वेजिटेरियन खाएंगे नहीं, घास पात, हमारी वो है ना एक देवी जी बेंगलोर में, तो भाई घास पात तो अच्छी चीज है, कोई दो राय नहीं, खाना अच्छा है, वेगन कहो वेजिटेरियन कहो या जो खा तो लिया, पर भाई वो पचाने की शक्ति है या नहीं है ये भी तो चेक कर लो। दो बातें हुई ना। खाना बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। अब ये देवी जी को तुम एक किलो बादाम खिला दो, फिर देखो पचाने की शक्ति। तो इसीलिए ना कहा ना दो दो चार चार ये देखो ये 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 हालत होती है लोगों। ये चीज बहुत अच्छी है, अरे अच्छी है, पचाने की शक्ति है, रखने की सामर्थ्य है। तो रखने की सामर्थ्य और पचाने की सामर्थ्य को हम भूल जाते हैं। क्यों भूल जाते हैं? मोह के कारण। तो मोह के कारण जब हम भूल जाते हैं तो फिर मोह अपना एक चक्र बना लेता है कि राग शोक मोह, वही फ्रॉग वाला हाइबरनेशन, भालू साइबेरिया, बस नीचे हम दबे हुए हैं, नहीं हम ऊपर नहीं उठना चाहते। क्यों? ऊपर बड़ा डर है। अरे डर तुम्हारे मन से निकला, मन का बनाया हुआ जो संसार है उसमें डर है, उसमें दुख है। तो मन ये शुरू तो करे, सर्वेषां शान्तिर्भवतु, ओम बुद्धाय नमः, ओम नमः शिवाय, ओम गुरुभ्यो नमः। तो देखो अब कहीं एक एक तरफ तो हटे, पर वो हटता इसीलिए नहीं है कि उसको लगता है यही संसार मेरा। दो संसार हो गए ना, अभी जो बातचीत हमने की थी, दो संसार हो गए। तो अपने बनाए संस्कार संसार में आदमी को अपने दुख के प्रति अहंकार हो जाता, इसीलिए तो कहता है अहंकार क्या हुआ, मैं मैं है ना दुखी हूं, मैं अशांत हूं, मैं नहीं सो पाया, मैं कल गोली नहीं खाई पी इसलिए दुखी। मैं से जुड़ा ना तो मैं कॉमन है ना। अब मैं क्या कह रहा हूँ? मैं शांत हम, मैं शांत हूँ। अब वो मैं मैं शांत हूँ, सब सुखी हूँ, सब शांत हूँ, सबके ऊपर ईश्वर की कृपा बनी रहे। <laughs> तो ये पहले ये समझ आनी चाहिए। पहले आदमी उस अपने बनाए हुए संसार से जागे तो सही, ये समझे कि ये मुझे दुखी कर रहा है, मैं नहीं बनाया अपना संसार। तो इस जागने को कहते हैं हम मन की शुद्धि। इसी को कहते हैं कि मन की शुद्धि। इस शुद्ध मन में निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम। मोह चला गया तो मन कहाँ गया? मन बैठा है, मन बड़े शांत भाव से बैठा है। गोरखनाथ जी कहते हैं हमारे, हंसे खेले न करे मन भंग ते निश्चल सदा नाथ के संग। हंसे खेले, अब क्या हो गया? अब तो मन ने हंसना खेलना शुरू कर दिया। अब हंसे खेले न करे मन भंग, बाहर का सब काम करते हुए मन को भंग नहीं करना। भंग कैसे होगा? राग, शोक और मोह से, अपना बनाया हुआ संसार से। हंसे खेले न करे मन भंग ते निश्चल सदा नाथ। नाथ ईश्वर ले लो, नाथ ध्यान की अवस्था ले। तो ये हमें अपने जीवन में 24 घंटे सीखना। पैसा आएगा जाएगा, हाँ, लोग आएंगे जाएंगे, ये सब चलता ही रहता, चलता ही रहेगा जब तक संसार है, जब तक चलता ही रहेगा। तो यहाँ पर एक बात फिर आती है कि अब राग शोक मोह खत्म हो गए, पर फिर भी मेरा मन अंदर से हमें कुरेदता है, मैं करता हूं, तो मैं करूंगा तो मैं भोगता भी हूं। अनुभव किया, आ, रोटी नमक नमक खाया तो नमकीन लग गया, मीठा तो भोगता भी हो गया, तो करता भी हूं भोगता भी हूं, क्योंकि ये मैं करता हूं, करने वाला हूं, मैं भोगने वाला हूं, ये फिर हमें राग शोक दो मोह की तरफ ले जाए।
अच्छा तो फिर क्या करें? हमने तो ये नहीं कहा ना कि बाहर जो भी चीज़ अच्छी है खाओ, बाहर जो भी चीज़ है उसका इस्तेमाल करो, पर मैं कर रहा हूँ इस्तेमाल तो मेरा मन कहता है देखो मुझे ये चीज़ पसंद है, एक बार खाई, दो बार खाई, तीन बार खाई, फिर राग हो गया, तो राग से फिर शोक आ जाएगा, फिर मोह आ जाएगा। मैं भोक्ता, इसी को कहते हैं ना भोक्ता, भोगने वाला, भुक्ति। तो गुरुदेव कहते थे ना, तुम्हें याद होगा कि गुरुदेव कहते थे मेरी दो डार्लिंग हैं, एक भुक्ति है एक मुक्ति है। तो तुम्हारी तो एक ही है। देखो गुरुदेव की दो डार्लिंग थी, एक भुक्ति एक मुक्ति। तो भुक्ति बुलाती थी तो गुरुदेव कहते थे बाय बाय, मुक्ति बुलाती थी तो हाँ तुम्हारे साथ ही रहूँगा, तुम्हारे साथ ही रहूँगा। तो अब ये मुक्ति हमारे मन में बैठे कैसे? कैसे बैठे? कर्म हम कर रहे हैं ना, तो हमारा मन तो ये कहेगा मैं करता हूं, मैं करता हूं तो मैं भोक्ता भी हो गया। याद करो इसकी हमने बातचीत की थी। ये राग और द्वेष, जब हमारा मन ये राग अलापता है, राग और द्वेष का, तब इच्छा पैदा होती है। इच्छा से हम उस इच्छा को पूरा करने के लिए कर्ता बन जाते हैं। ये कर्तापन छोड़ देना, खाते समय भोक्तापन छोड़ देना। कैसे? विचार से ही भाई। जैसे मैंने कहा ना, मैं दुखी हूं, मैं शांत हूं, मैं खाना तो भोजन तो कर रहा हूं अपनी पसंद का, पर मैं भोक्ता नहीं हूं। तो अपने मन में ये भाव करना है कि हे ईश्वर तुम भोजन ग्रहण करो। मन में भोक्ता को हटाना है ना, कर्ता को भी हटाना।
भाई उसी को तो नित्य कर्म कहते हैं। हाँ याद आया, उसी को नित्य कर्म कहते हैं। तो उसमें दो बातें हैं कि एक तो वो इच्छा जो कर्म की, कर्म से जो फल मिलेगा उसको भी छोड़ दिया। स्वाद तो अभी भी मिल रहा है जो भोजन हमें पसंद है, पर मन से अब करता नहीं हूं तो भोगता भी नहीं हूं, पर स्वाद तो अभी भी मिल, पर होगा क्या कि उस स्वाद में जो राग है ना, आसक्ति, वो हट जाएगी। अच्छा आज क्या बनाया है, अच्छा मन ये कहेगा ही नहीं पसंद है ना पसंद है, अरे भोजन तो भोजन के लिए है, ऊर्जा के लिए है, चलो जो मिल गया आ गया सामने आ गया खा लिया। चालीस साल से यही किया है मैंने, तो उसका बड़ा गहरा प्रभाव पड़ा, तो जो सामने आ गया। अभी ये सब आए हुए कहते हैं नहीं हम यहाँ जाना है, चलो ये खाना है, हाँ खा लेंगे। राग नहीं है तो राग नहीं है तो शोक नहीं है तो न मोह नहीं है, तो ये तीनों मोह नहीं है तो मेरा मन ये कह रहा है मैं करता नहीं हूं, मैं भोगता नहीं हूं, मस्त हो गए। सोचो कहाँ से कहाँ गए, हवाई की बात की, शराबी की बातचीत की, हम शराबी हो जाते हैं। राग शोक मोह में हम अपनी दुनिया में खोए रहे। मैं कहता नहीं सर ये तो साइंटिफिक है कि हम नहाते हैं तो थोड़ा सा रिलैक्स। मैंने कहा भाई तू वही कर लेना, जब जब तुम्हें तनाव हो, जब जब तुम दुखी हो, किसी पड़ोसी के घर में भी हो, दोस्त के घर में, कहना नहीं मुझे पांच मिनट चाहिए, मुझे आपके बाथरूम में जाना, नहा के फिर आ जाओ। तो आदमी अपने दुख को मोह छोड़ना नहीं चाहता। क्यों नहीं छोड़ना चाहता? क्योंकि उसको ये पता नहीं है कि मैं राग में हूं, मैं मोह में हूं। अब देखो वो भला मा, मानस पांच छह पैक पी के और फिर कहता है नहीं मैं तो अपनी पत्नी को ही कहता है कि तुम बहुत सुंदर हो, अब मुझे अपने घर छोड़ा। ये हालत हो जाती है हमारे जीवन की। तब हम बहुत ज्यादा फिर जब तक ये सत्संगत्वे निसंगत्वम, जब तक ये समझ मन के अंदर बुद्धि के अंदर बैठ ना जाए, तब तक हमें सुनना ही पड़ेगा। तभी वो मोह दूर होगा, मोह से मन एकदम स्थिर हो गया। उस निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम, उस अवस्था में मन जब एक बार भी कहे, सर्वे भवन्तु सुख, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित दुख भागवत या फिर ओम नमः शिवाय कहा और मन एकदम शिव के ऊपर टिक गया। निश्चल तत्व पहली अवस्था में नहीं टिकेगा, पर करना तब भी है। सत्संगत्वे निसंगतम। हम राग द्वेष से सत्संग से दूर होगा, फिर भी हम करते जा रहे हैं, कर रहे हैं। दूसरी अवस्था में भी हम कर रहे हैं निर्मोहत्वम। अब मोह दूर हो गया, राग दूर हो गया, मोह दूर हो गया, अब मन टिक गया। तो देखो अंतर, पहली अवस्था हमने कहा सर्वेषां शांतिर्भवतु, मन कहता है फिर भी दुखी तो हो ही भाई, चीनी खाई है तो मीठा ही लगेगा ना, ये नमकीन कहाँ से आ गया? मन फिर नमकीन पे चला जाता जाएगा ही, क्योंकि इतने दिनों का संस्कार हमने बना लिया। और फिर फिर मोह में फंस जाएगा। हाँ, हम कहते हैं सर्वे शाम शांतिर्भवतु, सभी को शांति हो। तो मोह कहता है कहाँ शांति, केवल दुख ही दुख है, अपना बनाया हुआ संसार। तो इसीलिए देखो हमारे गुरु ने क्या बात की है, पहले राग द्वेष हटे, मोह हटे, मन शांत हो, मन शांत होने के बाद सत्संगत्वे निश्चल निर्मोहत्वे निश्चल तत्वम। अब मन ठहर गया। क्या ठहर गया? कब ठहरा? सर्वेषां शांतिर्भवतु। अब उसके आगे मन शांति में ठहरा हुआ, भाग नहीं रहा मोह की तरफ। अब शांत उसी पे टिका हुआ है तो ध्यान हो गया ना। निश्चल तत्वे जीवन मुक्ति, निश्चल तत्वे जीवन मुक्ति। ये भाव अगर हो जाता है तो अपने बनाए हुए संसार को हमें भगाना है। पर अपना बनाए हुए संसार को तभी हम भगाएंगे जब सत्संग सुनेंगे, तब ये ज्ञान आएगा कि हम दो संसार में रह रहे हैं। एक संसार हमारा अपना बना, अपने बनाए हुए संसार में हमेशा व्यक्ति दुखी रहेगा और ईश्वर के बनाए हुए संसार में हमेशा सुखी।